हेलो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम मनोवैज्ञानिक या मनोसामाजिक कारकों को समझेंगे। इससे पहले वीडियो में हमने risk factors and causes of abnormality के अंतर्गत आवश्यक कारक, पर्याप्त कारक व सहायक कारकों को पढ़ा था। आवश्यक कारकों के अंतर्गत हमने जैविक कारकों को समझा। नेक्स्ट जो है पर्याप्त कारक, उसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे मनोवैज्ञानिक या मनोसामाजिक कारक। तो ये पर्याप्त कारक क्या हैं, पिछले वीडियो में हम इसको समझ चुके हैं, फिर भी मैं थोड़ा रिपीट कर दूं कि पर्याप्त कारक ऐसे कारक होते हैं जो विकृति उत्पन्न होने के पहले ही उत्पन्न हो जाते हैं और विकृति का मार्ग प्रशस्त करते हैं। जैसे माता-पिता द्वारा तिरस्कार किया जाए या बच्चों को अत्यधिक बंधन में रखा जाए या उनको बहुत अधिक सुरक्षा प्रदान की जाए या उनसे बहुत अधिक अनएक्सपेक्टेड असफलताएं जो हैं उनकी, वो जो हैं पर्याप्त कारक के रूप में अपनी भूमिका अदा करते हैं। तो इसके अंतर्गत हम मनोवैज्ञानिक कारकों को पढ़ेंगे। मनोवैज्ञानिक कारक या मनोसामाजिक कारक। तो एबनॉर्मल बिहेवियर के कुछ मनोसामाजिक या मनोवैज्ञानिक कारक भी हैं और ये मनोसामाजिक कारणों से हमारा अभिप्राय है वैसे विकासात्मक प्रभाव जो व्यक्ति को मनोवैज्ञानिक रूप से इतना परेशान कर देता है कि व्यक्ति अपने सामाजिक वातावरण के साथ ठीक ढंग से अपने आप को समायोजित नहीं कर पाता और धीरे-धीरे उसमें असामान्यता उत्पन्न होने लगती है। तो ये कारक निम्न हैं। फर्स्ट है आरंभिक वंचन या आघात, अर्ली डेप्रिवेशन और ट्रॉमा। तो जब बच्चों के व्यक्तित्व विकास के आरंभिक पीरियड में किसी तरह का वंचन किसी कारण से हो जाता है या कुछ आघातक अनुभूतियाँ होती हैं तो इससे उनका व्यक्तित्व विकास सही ढंग से नहीं हो पाता और उनमें असामान्य व्यवहार उत्पन्न होने लगता है। तो ये कारक जो हैं तीन तरह के हैं जिनको हम डिटेल में समझेंगे। पहला है संस्थानीकरण, दूसरा है घर में वंचन और तीसरा है बाल्यावस्था का सदमा या मानसिक आघात। तो संस्थानीकरण, तो संस्थानीकरण से तात्पर्य बच्चे का पालन पोषण अपने घर में रखकर माता-पिता द्वारा ना करके उसे किसी संस्थान में, जैसे अनाथालय में, आवासीय स्कूल में रखकर अन्य व्यक्तियों द्वारा पालन पोषण करवाया जाए। प्राय देखा गया है कि इस तरह के संस्थान में अपने घर की अपेक्षा हार्दिकता तथा दैहिक संपर्क की कमी होती है। यानी जो घर में बच्चों को वार्मथ मिलती है, जो हार्दिकता मिलती है, वो इन संस्थानों में बच्चों को नहीं मिलती है। और सामाजिक तथा सांवेगिक उत्तेजनाएँ भी कम होती हैं, इंटेलेक्चुअलाइजेशन भी की भी कमी होती है, यानी बौद्धिकरण भी उनका बहुत कम होता है तथा पॉजिटिव लर्निंग और उनको प्रोत्साहन की भी कमी मिलती है। तो जो बच्चे ऐसे संस्थानों में पढ़ते हैं, उन बच्चों को इन सभी चीज़ों की कमी होती है। तो इस तरह से एक अध्ययन हुआ, उनमें उन्होंने बताया कि अपने परिवार में यदि माता पिता द्वारा पाले पोसे गए बच्चे की तुलना में की तुलना उन बच्चों से की जाए जिनका पालन पोषण किसी संस्थान में रखकर किया गया था तो परिणाम ये बताए, बताते हैं कि मात्र एक साल की आयु में संस्थान में पाले पोसे गए बच्चों में लोगों के साथ अटैचमेंट दिखाने की कमी होती है और ऐसे बच्चों में मदद के लिए वयस्क के प्रति मुड़ने की भी प्रवृत्ति कम पाई जाती है। यानी ये बच्चे जो हैं एडल्ट्स लोगों की हेल्प करने में भी सक्षम नहीं होते, इनमें आनंदित होने का भाव भी कम होता है, यानी खुशी भी इनमें कम होती है। और इस तरह के बच्चों में इमोशनल अपैथी यानी संवेगात्मक उदासीनता का भी भाव पाया जाता है और ऐसे बच्चों की स्पीच, भाषा का विकास भी काफ़ी कम होता है। तो इस तरह से संस्थानीकरण के जो दीर्घकालीन प्रभाव का अध्ययन जो है वो एक बेयर्स एंड ओबर्स मनोवैज्ञानिक थे, उन्होंने किशोरों के ऊपर किया और जो है किशोरों पर करके उन्होंने तीन सप्ताह और तीन साल की आयु में संस्थान रोग से ग्रसित बच्चों को लिया। 21 उनमें से 21 में कैरेक्टर डिसऑर्डर थे, चार जो लोग बच्चे थे वो मानसिक रूप से मंदित थे यानी मेंटली रिटार्डेड थे, दो जो है न्यूरोटिक थे यानी स्नायु विकृत जिनमें पाई गई। केवल सात ऐसे बच्चे थे जिनमें संतोषजनक व्यक्तिगत समायोजन था। तो ये जो परिणाम है इसके आधार पर ये निष्कर्ष पर पहुँचा गया कि एक साल की आयु से कम की उम्र में भर्ती हुए बच्चों में वयस्क होने पर, जब वो एडल्ट हुए हुए होने पर उनमें जो अंतर्व्यक्तिक संबंध थे वो विकसित करने की क्षमता नहीं थी या नहीं होती तथा उनमें समाज विरोधी व्यवहार अधिक होता है। तो इस तरह से जिन बच्चों को संस्थान में रखा जाता है, माता-पिता की देखरेख में नहीं रखा जाता, तो उन तरह उन बच्चों में ये सब विशेषताएं पाई जाती हैं। सेकंड है घर में वंचन। कुछ ऐसे भाग्यहीन बच्चे होते हैं जिन्हें घर या परिवार से अलग करके उनको पाला पोसा नहीं जाता, परंतु घर पर होते हुए भी उन्हें माता पिता का स्नेह या प्यार उतना नहीं मिलता जितना कि मिलना चाहिए। तो ऐसी स्थिति में देखा गया कि माता पिता अपने बच्चों पर कई कारणों से कम ध्यान देते हैं या फिर उसे तिरस्कृत करते हैं। तो ये पेरेंटिंग डेप्रिवेशन यानी जो माता पिता द्वारा जो वंचन है वो बच्चों में आगे चलकर असामान्य व्यवहार उत्पन्न करते हैं। और इस तरह के जो वंचन की व्याख्या जो है वो मनोसामाजिक विचारधाराओं में भी की गई है, जिसको आगे हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो घर में जो ये पेरेंटल डेप्रिवेशन है, इससे उत्पन्न होने वाले असामान्य व्यवहारों का कई मनोवैज्ञानिकों ने अध्ययन किया। उनमें रिबल एक मनोवैज्ञानिक थे, उन्होंने अपने अध्ययन में ये बताया कि जब माताएं बच्चों को तिरस्कार या उदासीन व्यवहार अपने बच्चों के प्रति करती हैं तो उनमें बहुत ही कम उम्र में तनावग्रस्तता एवं नकारात्मक व्यवहार विकसित हो जाता है। नेगेटिव वो लोग हो जाते हैं, जिससे बाद में उनमें एंटी सोशल या समाज विरोधी व्यवहार विकसित होने की संभावना बहुत अधिक बढ़ जाती है। इसी तरह से येटर्स ने अपने अध्ययन में ये पाया कि ऐसे बच्चे दूसरों के साथ संबंध स्थापित करने में अपने आप को असमर्थ पाते हैं, यानी जिनको घर में वंचित किया जाता है तो ऐसे बच्चे अपने आप को दूसरों से रिलेशन बनाने में असमर्थ पाते हैं। जो एडल्ट जो व्यक्ति हैं, व्यक्तित्व है, उनका एक शील गुण बताया गया है कि जो है उसको हम आत्मस्नेही व्यक्तित्व का एक शील गुण उसको हम कह सकते हैं। और ऐसे बच्चों में अत्यधिक डर, घर से भाग जाना या उनमें मेंटल रिटार्डेशन आदि प्रमुख हो जाता है। जिन जिन बच्चों को घर में वंचन मिलता है या पेरेंटिंग डेप्रिवेशन जिन बच्चों को मिलता है। एंड थर्ड पॉइंट है बाल्यावस्था का सदमा या मानसिक आघात। तो बाल्यावस्था में जब बच्चों को सदमापूर्ण अनुभूतियाँ होती हैं, जैसे माता या पिता की मृत्यु या अन्य अप्रत्याशित सेक्सुअल एक्सपीरियंस, तो इससे उनका जो व्यक्तित्व विकास है वो प्रभावित होता है और उसमें जीवन की एडजस्टिव डिमांड से निपटने की जो क्षमता है उसकी उनमें कमी हो जाती है और व्यक्ति में असामान्य व्यवहार या बच्चों में असामान्य व्यवहार तेज़ी से उत्पन्न हो, होने लगता है। और इस तरह के जो सदमा हैं जिनसे बच्चों में मनोवैज्ञानिक डिस्टर्बेंसेस उत्पन्न होते हैं, उसे मानसिक आघात या ट्रॉमा या सदमा भी कहा जाता है। और बच्चों में मानसिक सदमे का बार बार होने से उनमें असामान्य व्यवहार विकसित हो जाता है। तो इस तरह से जो है बाल्यावस्था का सदमा या जो मानसिक आघात है वो भी बच्चों में असामान्यता उत्पन्न करते हैं। तो इसके आगे के पॉइंट्स हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you.